Three wire DC system का मतलब यह है कि आपके पास तीन तार अवेलेबल हैं। इसमें नॉर्मली आपने ये काम कर रखा होता है कि this is the positive outer, जिसके अंदर करंट जा रही है let us say I one, this is the negative outer, इसके अंदर करंट जा रही है आई टू, और this is basically the ground, और इसके अंदर करंट जाती है I one minus I two if there is any. होता क्या है, आपने इसके और इसके बीच में एक लोड लगा रखा है और एक लोड इसके और इसके बीच में लगा रखा है। तो इसके अंदर अगर करंट I one जा रही है, if this current is I one and this current is I two, then this current is I one minus I two. अगर बैलेंस लोड है, अगर ये वाला लोड दोनों दोनों अगर बैलेंस है तो इसका मतलब I one will be equal to I two, और इसके अंदर न्यूट्रल के अंदर कोई करंट फ्लो नहीं करेगी। लेकिन अगर ये दोनों लोड बैलेंस नहीं है तो I one will not be equal to I two, और इसका मतलब I one minus I two इसके अंदर फ्लो कर रही होगी। थर्ड आप लोड एक और भी इसके अंदर लगा सकते हैं which can be this. In that case if this is I then this is I one plus I, this is I two plus I, ये वाली चीज आएगी। थर्ड वाला लोड आप इसके अंदर लगा सकते हैं जिसके अंदर I current जा रही है, एंड सिमिलरली। तो ये basically three wire DC system है। इसमें नॉर्मली होता क्या है कि आप इसको ऑब्टेन करने के दो अलग-अलग तरीके हैं, टू जनरेटर मेथड और बैलेंसर सेट मेथड। तो टू जनरेटर मेथड कैसा है, आपने इसके अंदर यहां पर एक जनरेटर यहां लगा दिया, एक जनरेटर यहां पर लगा दिया, ये इसकी फील्ड वाइंडिंग है, ये इसकी फील्ड वाइंडिंग है। और इसमें क्या कर रखा है, इसका पॉजिटिव इसके नेगेटिव से जोड़ रखा है। So this is positive, this is negative. इसके रिस्पेक्ट में ये पॉजिटिव है, इसके रिस्पेक्ट में ये पॉजिटिव है। तो अगर ये 220 दे रहा है, ये 220 दे रहा है, तो आपको यहां से यहां तक कितना मिल रहा है, 440 वोल्ट्स। तो सो यहां से यहां तक आपको प्लस 220 वोल्ट्स मिल रहा है और यहां से यहां तक प्लस 220 वोल्ट्स मिल रहा है। तो इसके अक्रॉस 220 है, इसके अक्रॉस 220 और इसके अक्रॉस 440 वोल्ट्स आ रहा है प्लस डीसी में प्लस 440 वोल्ट। तो ये आपको तीन अलग-अलग वोल्टेजेस अवेलेबल हैं और इसका बेसिकली फायदे इसके अंदर लिस्टिंग दे रखी है इसके अंदर कि थ्री वायर डीसी सिस्टम के फायदे क्या-क्या हैं।
Two different voltage are available, 220 और 440 दो अलग अलग तरह के वोल्टेज अवेलेबल हैं। High voltage for power load and low voltage for domestic and light load. Then with the same amount of copper, 3 wire DC system, 3 wire DC distribution delivers more power, ज्यादा पावर इसके अंदर मिलती है विदाउट अफेक्टिंग द एफिशिएंसी। ये वाली चीज है, जब हमने comparison of cost of connectors किया था तब उसमें ये वाली चीज हमने देखी थी कि two wire transmission, there was transmission but basically distribution के लिए भी वही वाली चीज आती है। 3 वायर is more efficient वाला आता है। और इसके अलावा क्या है, it requires only 0.3125 times copper, जितना टू वायर सिस्टम के अंदर लगता है। तो टू वायर के अंदर अगर के टाइम्स के लग रहा है फॉर टू वायर सिस्टम के लिए, अगर आपको के केजी ऑफ कॉपर यूज करना पड़ रहा है तो थ्री वायर के लिए, थ्री वायर सिस्टम के लिए 0.3125 के यूज करना पड़ेगा। तो कॉपर इज आल्सो रिड्यूस्ड। कई सारे इसके फायदे हैं, ठीक। तो इसका एक तरीका तो ये हो गया, this is known as two generator method, two generator method. और दूसरा है balancer set method. Balancer set ज्यादा यूज करते हैं फॉर ऑब्वियस रीजंस। और इसके अंदर आप क्या काम करते हैं, you need, uh, 3 different generators. इसमें डायग्राम जिस तरह बना रखा है, मेरा, uh, सजेशन ये है कि उस तरह से आप मत बनाइए, थोड़ा सा चेंज करना है। ये है। अब इसमें क्या है, बाकी सब कुछ सिमिलर है। इसमें वाइंडिंग उसने यहां से बना रखी है, ये कंफ्यूज करेगा आपको। ज्यादा अच्छा क्या है कि वाइंडिंग जो है आर्मेचर के पैरेलल में बनाइए, यहीं पर ही, इससे कंफ्यूजन नहीं होगा। ये क्लियर रहेगा कि इसके अंदर करंट कितनी आ रही है, उसके अंदर करंट कितनी आ रही है। और इसके अलावा then there is another set which is like this. This is basically the ground, ये तो ग्राउंड खत्म हो गया। और यहां पर आपने एक और लगा रखा है बैलेंसर सेट, ये है बेसिकली पूरा सिस्टम। तो बाकी सब वैल्यूज आप जानते हैं। This is I one and this is I, then this current is I one plus I, this current is I one minus I two, this is I two, this is I two plus I, और इसके अलावा ये दोनों करंट दे रहे हैं I one minus I two by two और I two minus I one by two. तो इसके अंदर से जो करंट जा रही है that is I one minus I two by two, और ये वाली जो करंट है this current is I two minus I one by two. So I plus I one plus I two by two, this current is I plus I one plus I two by two. ये वाली करंट इसके अंदर भी जा रही है। ये बेसिकली अलग अलग करंट्स की वैल्यूज हैं। That's it. Balancer set set basically ये वाला हो जाता है। This is the balancer set method, balancer set of obtaining three wire DC system, three wire DC ये वाला हो गया। That's all, इससे ज़्यादा और कुछ है नहीं आपके अंदर कोर्स में। एक छोटा सा टॉपिक इसके अंदर और है, that is boosters. Boosters क्या है? They are, uh, series generators, DC series generators होते हैं। और उनका काम क्या होता है कि अगर आपके पास बहुत लंबी ट्रांसमिशन सप्लाई है जिसमें आपने, इसमें अगर आपने यहाँ पर सप्लाई लगा रखी है और यहाँ पर अगर लोड लगा रखा है and it's a very long distance, बहुत लंबा डिस्टेंस है, तो इन that case problem क्या हो जाती है कि यहाँ पर मान लीजिए आपने 200 वोल्ट दिया था, यहाँ तक पहुँचते पहुँचते आपको काफ़ी कम वोल्ट मिल रहा है, मतलब, अ, डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं तो इसलिए लो वोल्टेज ही है, ज़्यादा, बहुत ज़्यादा वोल्टेज नहीं है, 220 वोल्ट या 440 वोल्ट आपने दिया था, फॉर एग्जाम्पल 400 वोल्ट दिया, तो हो सकता है यहाँ तक पहुँचते पहुँचते आपको 300 वोल्ट ही मिल जाए if it's a very long distance. तो आपको बीच में डीसी बूस्ट करने के लिए आपको जनरेटर लगाना पड़ता है, which is, uh, DC series generator. इस बेसिक पर्पज है इसके लोड के साइड साइड में लगाते हैं कि जितना ड्रॉप होना है वो वहाँ तक हो चुका होता है और उसके बाद फिर यहाँ पर इसको बूस्ट कर देते हैं। तो it's like this, ये हो गया, ये इसकी सीरीज फील्ड हो गई। इसको चलाने के लिए जो प्राइम मूवर चाहिए that is a DC shunt motor, और जिसको सप्लाई आप ऐसे दे देते हैं, ये कपल्ड है। जरूरी नहीं है पावर स्टेशन बनाया जाए, इसके लिए आप ये वाला काम भी कर सकते हैं कि कहीं पर भी बीच में माउंटिंग लगा सकते हैं इसके अंदर। इसमें ट्रांसफार्मर्स काम नहीं करेंगे, DC Distribution की बात कर रहे हैं, इसलिए इसमें AC Distribution में तो बूस्टर लगाने की जरूरत ही नहीं है, ट्रांसफार्मर से आप सारा काम कर सकते हैं। बूस्टर ट्रांसफार्मर भी बेसिकली यही वाली चीज वर्क करता है, वो पैरेलल वाला वोल्टेज लेकर सीरीज में फिट कर देता है। पैरेलल से आपने वोल्टेज लिया, यहाँ से वोल्टेज लिया और उसको लेकर सीरीज के अंदर फिट कर दिया। मतलब क्या हो गया, अगर ये है और उसमें आपको फीड करना है तो आपने यहाँ पर लिया, और ये लेकर करके आपने सीरीज में फीड कर दी। ये बेसिकली तरीका होता है, अ, बूस्टर ट्रांसफार्मर का। मतलब बात क्या करनी है इसके अंदर कि आपको इसके अंदर तो ये काम कर रहे हैं कि जनरेटर से आप डीसी जनरेटर अलग से चला रहे हैं और उससे वोल्टेज इसके अंदर सीरीज में डाल रहे हैं। इसमें सीरीज में बेसिकली वोल्टेज डालना होता है, ये वाली चीज चाहे जैसे भी डाल ले। इसके अंदर आपने इसी में से वोल्टेज लिया, अप्रोप्रिएट टर्न्स रेशियो इसके अंदर रख दिया जो इसके अंदर suitable amount of voltage induce कर रहा है, सीरीज में वोल्टेज बूस्टअप हो गया। ठीक, इसमें लास्ट एक टॉपिक, टॉपिक तो नहीं है वो एक पार्ट है, that is, uh, AC distribution. AC distribution का एक न्यूमेरिकल इसमें मैंने डाला हुआ है आपके उसमें। हालाँकि वो करने का तरीका बिल्कुल वैसे ही है जैसे आप डीसी वाले करते हैं, लेकिन इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि एसी क्वांटिटी जिस टाइम आप हैंडल कर रहे हैं तो उनके अंदर फेजर्स मतलब, uh, magnitudes as well as angles, इन दोनों चीज़ों का ख्याल रखना है और उनमें प्लस माइनस और मल्टीप्लिकेशन डिवीजन ये सब करना आना चाहिए। क्या है, ये एक डिस्ट्रीब्यूटर है, एसी डिस्ट्रीब्यूटर है, इसमें दो लोड लगा रखे हैं एट पॉइंट ये B and C. Point B पे जो लोड लगा हुआ है that is 60 amperes, 60 amperes 0.8 lag, this is I1, and I2 is equal to 120 amperes 0.8 lag. इसके अलावा voltage at C is maintained at 400 volt, this maintained at 400 volts. 400 volts है, 400 वोल्ट्स को एसी फेजर के अंदर कैसे लिखेंगे? A plus J B, A plus J B के फॉर्मेट में लिखना है, कैसे लिखेंगे? बीसी सेक्शन बीसी की जो इंपीडेंस है that is 0.08 plus J 0.12 ohms, इसकी है 0.04 प्लस जे 0.08 ओम्स। ये 120 एम्पियर 0.8 लैग है, इसको आप ए प्लस जे बी के फॉर्मेट में कैसे लिखेंगे और 400 कैसे लिखेंगे? ये वाले काम अगर आपने कर लिया तो सारा काम हो गया। 120 एम्पियर 0.8 लैग, 0.8 लैग का मतलब बेसिकली क्या है, cos phi is equal to 0.8 lag. ठीक है, लैगिंग के लिए ए माइनस जे बी यूज करते हैं। ए माइनस जे बी भी क्या है ये बताता हूँ, साइन थीटा मतलब sine phi minus J cos phi use करते हैं, नहीं cos phi minus J, J sine phi, sorry.
Cos phi minus j sine phi ये होता है। लैगिंग के लिए ये वाला होता है, लैग के लिए, लीड के लिए cos phi plus j sine phi. क्यों? हाँ that's correct. तो उसका यहाँ पर क्यों ऐसा काम क्यों कर रहे हैं, लैगिंग और लीडिंग से क्या फर्क पड़ रहा है उस चीज में? ये फेजर्स को रिप्रेजेंट करने का तरीका है। Cos theta j sine theta का मतलब कि यहाँ पर क्या है, ये जो एक्सिस होती है, इस एक्सिस में क्या होता है, यहाँ से लेकर के अगर ये वाली आर एक्सिस है तो इस साइड में आप ऊपर वाली साइड में और नीचे वाली साइड में, नीचे वाली साइड में आप क्या दिखाते हैं, नीचे वाली साइड में this is basically XL inductive, नीचे वाली साइड में एक्सएल आता है, ऊपर वाली साइड में एक्ससी होता है, और इनका जो पूरा टोटल रिजल्टेंट होता है that is XL minus XC. और नहीं, अगर ये वाला इस साइड पॉइंट है then this is XC, this is XL, ठीक है ना। अगर उल्टी साइड लेके चल रहे हैं लैगिंग, क्योंकि एंटी क्लॉकवाइज लेके चलना है भाई, ये वाली चीज समझ लीजिए। अगर ये भी है, अगर ये आई है then this is I R, अगर ये आई है then this is I L, और अगर ये आई जा रहा है then this is I C, ठीक है। तो उसी तरीके से एक्सएल माइनस एक्ससी जिस टाइम आप निकालते हैं तो वो बेसिकली यही वाली चीज हो जाती है कि लैगिंग वाला पार्ट और लीडिंग वाला पार्ट। तो इसलिए एक साइड में अगर चल रहा होता है, लैगिंग चल रहा होता है, then you take minus sine theta, negative side में नेगेटिव एक्सिस आ गई, और अगर पॉजिटिव साइड में चल रहा होता है that is leading, इसका मतलब positive plus j sine theta, तो इस साइड वाला आ जाता है, ठीक है। 400 को अगर ए प्लस जे बी के फॉर्मेट में करना पड़ेगा, that is 4 into 1 plus J zero, इसका मतलब this is 400 plus J zero, ये हो जाता है, ठीक है। ये तरीका है। जे जीरो ऐसा है क्योंकि पूरी पूरी रियल एक्सिस पर है, इमेजिनरी एक्सिस पर कुछ भी नहीं है। दिस 400 वोल्ट्स, 400 वोल्ट है, तो ये तरीका हो जाएगा। ये आपको मिल गया, पॉइंट एट लैग है तो साइन थीटा साइन फाई कितना हो जाएगा, पॉइंट सिक्स, that's correct. तो इसका जब आप वो बनाएँगे फेजर, तो इसका फेजर बनेगा 120 इंटू 0.8 माइनस जे 0.6। इसमें है, इसका बनेगा 60 इंटू 0.8 माइनस जे 0.6। और अगर आपको 0.8 का 0.6 याद नहीं भी आए तो भी आप इससे निकाल सकते हैं कैलकुलेटर से। 0.8 अगर कॉस फाई है तो उससे साइन फाई की वैल्यू निकाल सकते हैं। पहले फाई निकाल लीजिए, फाई से साइन फाई की वैल्यू निकाल, ये चीज आएगी। तो बीसी के अंदर जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, सेक्शन बीसी के अंदर voltage drop that is equal to this impedance multiplied by this current. तो 120 इंटू 0.8 माइनस जे 0.6, This basically I two और इसके अंदर this is Z two, let us call this Z two, this Z one. तो Z two into I two, Z two into I two, this is the drop, voltage drop in section B C, ये हो जाएगा। इसमें जिस टाइम आप 400 प्लस जे जीरो जिस टाइम ऐड कर देंगे तब आपको बी वाला पॉइंट मिल जाएगा। सिंपल सी चीज है, कुछ खास टफ चीज नहीं है, बस खाली एसी क्वांटिटीज है तो Z two into I two करना आपको आना चाहिए। एसी क्वांटिटीज जो है उनको मल्टीप्लाई करना आना चाहिए और इनको मल्टीप्लाई करने के बाद में that plus 400 plus J zero जिससे हम कर देंगे तो आपको ये वाला वोल्टेज मिल जाएगा और दिस वोल्टेज प्लस इसके अंदर जितना वोल्टेज ड्रॉप आ रहा है, this voltage drop is equal to this impedance multiplied by this current, this current, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको इसका वोल्टेज ड्रॉप मिल जाएगा और ये voltage drop plus this voltage will give you the value for ये तरीका। ठीक, एसी क्वांटिटीज को खाली मल्टीप्लाई और ऐड करना आना चाहिए आप लोगों को, इसके अलावा और कुछ इसके अंदर नहीं है।